Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
Rodmal Nagar जी बड़े बहुमतों से यहाँ से जीते हैं दो बार।
वही मैं इसलिए पूछा कि इतनी बार मतलब इतने बहुमत।
इसके बावजूद भी यहाँ पर उन्होंने एक पैसे का काम भी नहीं किया।
Kamal Nagar जी तो जब वोट मांगने नहीं आते तो लोगों को देखने क्या आएंगे कभी। यहाँ के लोगों के सुख दुख में हमेशा शामिल रहते हैं और जो जनप्रतिनिधि Rodmal Nagar जी थे, सांसद दस साल से हैं, वो हमेशा जनता से दूरियां बनाई, लापता है।
हम्म
ये कह रहा हूँ हमारा प्रतिद्वंदी दमदार नहीं था साहब, और अब हमारे यहाँ से साहब लड़े हैं तो साहब तो कोई पद पे रहे या नहीं रहे।
हम्म हम्म। नमस्कार, आप देख रहे हैं MP Tak, आपके साथ मैं हूं अमित तिवारी। एमपी की चुनाव यात्रा में हम हैं Rajgarh संसदीय क्षेत्र में और इस संसदीय क्षेत्र में सबसे दमदार मुकाबला कहा जा रहा है क्योंकि यहाँ पूर्व मुख्यमंत्री Digvijay Singh का मुकाबला है Rodmal Nagar से। और जहाँ पर मैं खड़ा हूँ इस वक्त, ये जगह, क्योंकि ये गांव यहाँ पर जो आप Rajgarh जाते हैं जब तो पूरे हम कहेंगे कैमरामैन से दिखाएंगे, ये गांव किनारे पे बने हुए हैं। वहाँ पे देखिए ये हाईवे जाता है, नेश, नेशनल हाईवे है, तो किनारे पर बसे हुए गांव हैं। और इसी गांव में कैंपेनिंग करने के लिए Digvijay Singh भी आए और तमाम बड़े नेता आते हैं। और जिस गांव में मैं खड़ा हूँ उस गांव का नाम आवन है और इसे सबसे बड़ा गांव भी कहा जाता है। इसलिए हमने यहाँ के युवाओं से समझने की कोशिश कर रहे हैं हम कि यहाँ के युवा बताएं कि वास्तव में Digvijay Singh एक मुद्दा है या नहीं, या बीजेपी की एक लहर है राम नाम की, जो कहा जा रहा है कि राम नाम पर वोट पड़ेंगे, उसमें Digvijay Singh भले पूर्व मुख्यमंत्री हों, असर होगा या नहीं होगा, हम जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले क्या नाम भैया?
संतोष लोधा।
संतोष, क्या मतलब ये जो चुनाव है Rajgarh का इस बार, इस बार किस मुद्दे पे आप युवा हो?
ये चुनाव का मुद्दा ये नहीं कि राम मंदिर है, राम मंदिर का कोई मुद्दा ही नहीं है इसमें।
हम्म
युवाओं को बेरोजगारी का कारण सबसे बड़ा है।
हम्म
इसमें क्या है, सरकार, बीजेपी सरकार जो कार्य कर रही है, लेकिन युवाओं को तो नो जॉब तो दे ही नहीं रही है।
हम्म हम्म
बाकी का उनका जो चल रहा है ठीक है, लेकिन महंग महंगाई इतनी बढ़ चुकी है जिसके माध्यम से युवा कुछ कर ही नहीं सकता है।
हम्म हम्म।
आगे के भविष्य को देखते हुए तो महंगाई इतनी ऊपर जा रही है जिसकी कोई सीमा नहीं है।
नहीं नहीं, लेकिन चूंकि इस चुनाव की चर्चा इसलिए है कि यहाँ से Digvijay Singh चुनाव लड़ रहे हैं, तो इस वजह से चुनाव कुछ बदलाव है यहाँ?
नहीं, Digvijay Singh ही जीतेंगे यहाँ से।
नहीं? अच्छा ठीक है, ये कह रहे हैं। आप अपना नाम बताइए।
नंद कुमार लोधा।
नंद, आपसे मैं सवाल करूंगा। देखिए, इन्होंने एक चीज़ तो कह दिया कि बेरोजगारी एक मुद्दा है, लेकिन चूंकि वो कह रहे हैं Digvijay Singh, क्यों Digvijay Singh? आप ही के क्षेत्र है ये Rajgarh, यहाँ से Rodmal Nagar दो बार जीते, कितनी बार जीते?
दो बार जीते हैं, दस।
तो फिर जनता ने उनको क्यों जिताया Rodmal Nagar? वो कह रहे हैं Digvijay Singh.
Digvijay Singh हमारे क्षेत्र के राजा हैं सर, और जनता से उनका पारिवारिक संबंध है। Rodmal Nagar जी
मतलब फिर बात तो ये हो गई कि अगर Digvijay Singh की जगह कोई और खड़ा होता तो फिर तो बीजेपी में वोट चला।
नहीं नहीं सर, क्या है, Rodmal Nagar जी बड़े बहुमतों से यहाँ से जीते हैं दो बार, नहीं इसके बावजूद भी यहाँ पर उन्होंने एक पैसे का काम भी नहीं किया, ना कभी जनता से रूबरू हुए, कभी भी उनका हालचाल पूछने आज तक दस सालों में एक भी बार नहीं आए।
वही मैं इसलिए पूछा कि इतनी बार मतलब इतने बहुमत।
आए हैं तो केवल वोट मांग।
तो आपका गांव जो मैं कह रहा था सही बात है, जिले का सबसे बड़ा गांव है।
मेरे यहाँ ग्र-, ग्राम पंचायत जो आवन है, गुना जिले की सबसे बड़ी पंचायत है।
हम्म
या आती रा, नहीं रा,
आती Rajgarh में है।
लोकसभा Rajgarh है।
लोकसभा Rajgarh है, ग्राम पंचायत आवन है, गांव का नाम आवन है, जो कि गुना जिले की सब यहाँ लगभग तिरतालीस सौ वोटिंग है जी, बड़ा गांव है।
हाँ। हम्म। कितने वोटर हैं यहाँ पे? अच्छा, बड़ा गांव है ये। भैया आपका नाम?
जी नरेंद्र मीना, सरपंच बर्रे।
अच्छा, सरपंच जी मिले तो सरपंच जी से गणित समझेंगे हम थोड़ा सा। सरपंच जी तो खुद ही चुनाव जीते हैं, अब इन्होंने खुद चुनाव लड़ा, आपने भी चुनाव लड़ा, एक चुनाव ये है, Digvijay Singh जी भी लड़ रहे हैं।
जी।
क्या इस बार चुनाव में फर्क है? क्योंकि आप, मैं वही सवाल आपसे करूंगा क्योंकि उन्होंने कहा Rodmal Nagar आए नहीं, तो Rodmal Nagar क्षेत्र में नहीं आए, ये मुद्दा है।
Rodmal Nagar जी तो जब वोट मांगने नहीं आते तो लोगों को देखने क्या आएंगे कभी?
तो फिर आप ही की तो जनता सरपंच जी जिताती रही उन्हें, दस साल हो गए सरपंच जी
<laughs> बिना मांगे वोट दिए उन्हें, बिना मांगे वोट देते हैं।
बिना मांगे वोट दिए।
कभी जब वोट मांगने नहीं आया को अभी तक वो।
तो इस बार ऐसा क्या है मतलब यहाँ पे कि Digvijay Singh खड़े हो गए? मान लीजिए यहाँ से पिछली बार जैसे मैंने कहा कांग्रेस से शायद मोना जी खड़ी हुई थी, हार गई और बहुत ज़्यादा वोटों से Rodmal Nagar जीते थे।
जी। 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 जी।
तो चूंकि Digvijay Singh खड़े हुए हैं और उनका, क्योंकि आप लोग बता रहे पुराना लगाव है इस गांव से, तो इसलिए आप लोगों की सोच बदल गई Rodmal Nagar के लिए, या कोई और होता तो कुछ अलग होती?
हम्म। राजा साहब क्या है कि यहाँ के लोगों के सुख दुख में हमेशा शामिल रहते हैं और जो जनप्रतिनिधि Rodmal Nagar जी थे, सांसद दस साल से हैं, वो हमेशा जनता से दूरियां बनाई, लापता है और क्या।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और उन, उनकी पार्ट
सांसद जी के पोस्टर की चर्चा होती कि यहाँ सांसद जी के पोस्टर लग गए थे कि सांसद जी लापता हैं, ऐसे?
हाँ ला, लाप लापता लापता उन्हीं के पार्टी कार्यकर्ताओं ने नाम रखा था उन पे पाँच रुपए का कि
जी बिल्कुल, उन्हीं के पार्टी के कार्यकर्ताओं ने लगाया सर।
हम्म, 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 हम्म।
सांसद जी लापता है और पाँच रुपए के नाम अगर
आपके गांव में कब से नहीं आए? आप लोग कह रहे हैं कि आते नहीं, कब से नहीं आए सांसद जी?
वो तो अभी लग
हैं? आप आगे कुछ कहते, नाम बता, नाम बता भैया ना।
प्रचार करने ही आते हैं पाँच साल में। अखिलेश चौरसिया।
हाँ अखिलेश दा
प्रचार करने ही आते पाँच साल ये होगा, पाँच साल पिछला कार्यकाल का दस साल में प्रचार करने आते हैं। इसके अलावा तो आप घूम ही रहे हैं क्षेत्र पे, हमसे ज़्यादा आपको पता।
पिछली बार तो प्रचार करने भी नहीं आए, पिछली बार तो प्रचार करने भी नहीं आए, इस बार तो।
हैं? तो आप लोगों का प्यार इतना अच्छा था, उन्होंने प्रचार नहीं किया, वो जीत गए, बताओ। हैं?
नहीं, मो, मोदी नाम पे जीते हैं सर, मोदी फैक्ट में जीते हैं।
हैं? तो इस बार भी तो मोदी नाम पर वोट पड़ने की बात भी
लेकिन चूंकि क्या है हमारे यहाँ
बड़े क्यों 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 आओ, आओ, क्या नाम है, क्या नाम?
या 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 श्रवण कुमार धाकड़, यहाँ मोदी फैक्टर कोई चलने वाला नहीं है। राजा साहब ने यहाँ इतने काम किए हैं कि अगर मैं आपको अभी से गिनाना शुरू करूंगा तो कल कल
तो मैं तो वही सवाल सबसे पूछ रहा हूँ कि आप ही का क्षेत्र है, तो पहले क्यों हारी कांग्रेस यहाँ पे और Rodmal Nagar जीते आप?
अरे हमारा प्रतिद्वंदी दमदार नहीं था साहब, हमारा प्रतिद्वंदी दमदार नहीं था।
हैं? नाम बताइए भैया।
दीवान सिंह मीना, एडवोकेट हूँ मैं यहाँ से।
अच्छा वकील साहब, वकील साहब आप बताओ, आप मतलब सही बताओगे बिल्कुल पूरा ये सब।
जी जी। अरे बिल्कुल सही बोलता है वकील तो, कोई भी वकील हो। <laughs> तो ये कह रहा हूँ हमारा प्रतिद्वंदी दमदार नहीं था साहब, और अब हमारे यहाँ से साहब लड़े हैं तो साहब तो कोई पद पे रहे या नहीं रहे, लेकिन विकास हमेशा यहाँ होता रहता है।
<laughs> हम्म, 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 हम्म। अच्छा, इस क्षेत्र में एक चर्चा है कि अगर वो आ, सांसद नहीं भी रहे Digvijay Singh, तो लोगों से मिलने आते थे कि नहीं आते?
जरूर जरूर। और
हैं?
रोज बिल्कुल जरूर आते हैं। आधी रात में कोई चले जाओ, रात को बारह बजे उनके दरवाजे यहाँ की नहीं, मैं बता रहा हूँ पूरे प्रदेश की जनता के लिए हमेशा उनके दरवाजे खुले रहते हैं।
हम्म। तो ठीक ठीक, आप भैया बोलो।
दिल्ली तक सुनवाई होती।
मैं जनपद सदस्य प्रतिनिधि हूँ आवन से।
जनपद सदस्य।
अच्छा, जनपद सदस्य, बताओ भैया क्या है चुनाव? तो आपने आपने भी देखे बहुत, इस बार चुनाव में क्या फर्क है कि दिग्विजय, सब लोग कह रहे हैं Digvijay Singh खड़े हो गए इसलिए आप भी जनपद से जुड़े हुए हो, तो मैं आपसे भी पूछूंगा, आपकी गांव पंचायत से भी तो जीते होंगे कभी Rodmal Nagar के नहीं जीते?
हाँ। जीते ना, दो बार जीते ना।
तो जीते किसने जिताया बताओ? आप ही लोगों ने जिताया।
जिताए, लेकिन अब की बार बात अलग है, अब की बार बड़े साहब चुनाव मैदान में।
अच्छा, एक चीज और है भैया, आपका नाम? भैया देखो बड़े शांति से सुन रहे हैं वकील साहब।
पूर्व सरपंच साहब हैं साहब हमारी पंचायत और फिलहाल वो हैं और क्या,
अच्छा, हमारे साथ दोनों है, सरपंच, सरपंच, पूर्व सरपंच सब, और सरपंच, अरे वाह, देखिए कितने हो गए, दो सरपंच मेरे साथ और
और ये भी पूर्व, और इधर साहब एक पीछे भी हमारे सरपंच साहब हैं, ये और क्या,
ये भी सरपंच। भैया चार, कितने सरपंच टोटल मेरे साथ? चार सरपंच है, तीन?
सर ये इतना बड़ा गांव है, यहाँ पर लगभग दस पंचायतों के लोग यहाँ पर रोज डेली बैठते हैं, डेली बातचीतें करते हैं, राजनीतिक दाव पेच होते हैं, लगभग लगभग सारी जानकारियाँ एकत्रित आवन में होती है।
हाँ
आवन से अलग अगल बगल जो गांव है वहाँ प्रचार प्रसार आवन से ही संचालित होती है।
हाँ, मतलब पूरी राजनीति आवन से। भैया तीन सरपंच है मेरे साथ, एक पूर्व सरपंच भी हैं, सब अपनी अपनी बात।
और जितने भी सरपंच सब कांग्रेस को सपोर्ट करते हैं सब, किले को सपोर्ट करते हैं जितने भी हैं सब।
अच्छा, लेकिन इसमें आप ये बताइए कि फिर वही बात है कि इसी क्षेत्र से आप भैया Rodmal Nagar जीते कि नहीं जीते?
हम्म। नहीं जीते, मगर इस बार इस बार श्री Digvijay Singh से उनका मुकाबला है, इसलिए इस बार नहीं जीत पाएंगे।
जनता ने जिताया कि नहीं जिताया? इसलिए कि Digvijay Singh खड़े हैं।
हाँ इस।
आपने नाम बताया?
रामेत मीना। हम पक्के वोटर है कांग्रेस के बस और कार्यकर्ता नहीं।
तो भैया आपसे मैं क्या पूछूं, आप वोटर है, आप तो आप मतलब इसलिए कि आपका आपका आप कह ही रहे हो कि मैं कांग्रेस को वोट करता हूं, लेकिन चूंकि मुद्दा क्या है इस क्षेत्र में, मुद्दा क्या है, इसलिए नहीं कि Digvijay Singh खड़े हैं।
इस क्षेत्र का सबसे अच्छा विकास हुआ है, राजा साहब ने ही करवाया सब दूर।
हम्म।
फैक्ट्री, जेपी कॉलेज, गैल, मतलब जितना भी विकास किया वो राजा साहब ने ही किया।
मैं तो ये कह रहा हूँ साहब, आप
नहीं, अब जैसे प्रचार का भी पूछ रहा था, एक चीज जो आप लोगों से नहीं पूछ पाया, Digvijay Singh जी जो है उन्होंने पदयात्रा निकाली, जैसे प्रचार हाईटेक होता है आजकल, आपको भी पता है हाईटेक प्रचार होता है। Digvijay Singh जी गांव-गांव गए, पदयात्रा निकाली, तो इसका असर होता है क्या पदयात्रा?
उस उसका असर इसलिए होता है हाईटेक प्रचार में और धरातल पे घूमने में नेता को पता चलता है कि जनता को क्या परेशानी है।
हम्म
आप हेलीकॉप्टर से आओगे, मोबाइल से प्रचार करोगे, टीवी से प्रचार करोगे, आपको कुछ भी पता नहीं लगेगा जनता में आकर प्रॉब्लम क्या है।
हम्म
जब आदमी पैदल चल के प्रचार करेगा, देखेगा, उसको पता चलेगा कि जनता में आकर समस्याएं क्या हैं। आदरणीय राजा साहब को एक एक आदमी का पता है, किसानों को क्या परेशानी है, मजदूर को क्या परेशानी है, युवा वर्ग को क्या परेशानी है, देश में क्या चल रहा है, ग्रामीण क्षेत्र में क्या चल रहा है।
आप कह रहे हैं कि उनका कनेक्शन बना रहता है क्षेत्र में। भैया क्या नाम?
सर्जन सिंह मीना।
क्या मतलब इसलिए कि Rodmal Nagar जी कब से नहीं आए और Rodmal Nagar जी को आपने, तो भैया ये कह रहे हैं कि Rodmal Nagar जी आते नहीं है क्षेत्र में, तो एक मुद्दा है, भले ही कहने को आप कह सकते हैं कि Digvijay Singh जी जो हैं उनको व्यक्तिगत जानते हैं और उनका क्षेत्र है, तो इसलिए लोगों का एक लगाव इस गांव में, क्योंकि सबसे ज़्यादा वोटर भी इसी गांव में है, तो उनका लगाव भी इस तरीके से।
वो तो कभी नहीं है ना रोड़ो जीते ना हारा। हाँ।
लेकिन चूंकि एक मुद्दे की हम बात कर रहे हैं तो मुद्दा यहाँ पर दरअसल ये है, जो अब तक समझ में आया इन लोगों की बातचीत से, मुद्दा ये है कि एक तो Digvijay Singh खुद चुनाव लड़ रहे हैं तो इस क्षेत्र में उसका एक असर जा रहा है, नहीं तो इसी क्षेत्र में कांग्रेस हारी कि नहीं हारी?
हारी ना साहब, जरूर।
हारी है कि नहीं हारी? पिछली बार भी प्रत्याशी हार गए थे।
जरूर।
तो चूंकि मुद्दा इस बार ये हो गया कि Digvijay Singh स्वयं मैदान में उतर गए और Rodmal Nagar का क्षेत्र में ना आना, जैसा कि सरपंच और तमाम लोग जनपद से जुड़े हुए हमको बता रहे थे, शायद यही एक मुद्दा बन रहा है। आप देखते रहे MP Tak.